हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर है। आज कोलकाता और लखनऊ के बीच में आईपीएल का 28वां मैच खेला जाएगा, जो कि कोलकाता के ईडन गार्डन में दोपहर को साढ़े तीन बजे होगा। तो इस मैच की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर आज के मैच में हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक होंगे, क्या हमारा प्रेडिक्शन होगा और आज के मैच में कैप्टन और वाइस कैप्टन की सबसे अच्छी चॉइस कौन सी है, सब कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और आज मैं आपके लिए यहाँ पर पांच टीम लेकर आया हूँ। अब इनमें आपको कितने प्लेयर को फिक्स रखना है, कॉम्बिनेशन को किस तरह से रोटेट करना है, वो भी हम आगे डेमो टीम के थ्रू समझेंगे। और दोस्तों यह मैच ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के मैच में आप चाहो तो एक ही प्लेयर को अपनी सभी टीम में कैप्टन बना सकते हो। इसका रीजन भी मैं आपको बताऊंगा और वो प्लेयर कौन सा वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। अब अगर 20 टीम बनाते हो तो 10 टीम में उसको कैप्टन बनाइए और 10 टीम में वाइस कैप्टन बनाइए। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन में चलते हैं। अब विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पर चार ऑप्शन है और दोस्तों चारों विकेट कीपर इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर लोकेश राहुल की बात करें तो लखनऊ की तरफ से ओपन करेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम अपनी सभी टीम में फिक्स रखेंगे। क्विंटन डिकॉक है जो कि लखनऊ की तरफ से ओपन करेगा, तो इसको भी मैं अपनी टीम में सेलेक्ट करूंगा। निकोलस पूरन है तो यह भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और यहाँ पर फिलिप साल्ट जो कि कोलकाता की तरफ से ओपन करेगा। तो अभी के लिए मैं लखनऊ के तीनों विकेट कीपर को अपनी टीम में सेलेक्ट करूंगा। अब दोस्तों इनमें आपको एक प्लेयर को ड्रॉप करना है, क्यों करना वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो ये थोड़ा सा मैदान बड़ा है और यहाँ पर स्पिनर को भी हेल्प मिलती है। अब बैटिंग साइड की बात करें तो बैटिंग साइड में आपके पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं है। आज के मैच में आपको सिर्फ एक ही बैट्समैन को अपनी टीम में ट्राई करना है। तो यहाँ से श्रेयस अय्यर है, रिंकू सिंह है। अब दोस्तों रिंकू सिंह का सिलेक्शन परसेंटेज कम हो गया है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ऑलराउंडर की बात करें तो सुनील नारायण कोलकाता की तरफ से ओपन करता तो इस वजह से इसकी बैटिंग काफ़ी डाउन में चली गई है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अगर यहाँ पर श्रेयस अय्यर आज के मैच में फ्लॉप जाता है तब आप रिंकू सिंह को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर श्रेयस अय्यर अच्छा ऑप्शन है। और यहाँ पर वैसे तो वेंकटेश अय्यर भी है और दीपक हुड्डा भी है जो कि इंपैक्ट प्लेयर के रूप में खेलेंगे। डी पेडिकल है, ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो आपको बैटिंग साइड से सिर्फ एक ही प्लेयर को सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ से श्रेयस अय्यर को अपनी टीम में सेलेक्ट करूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो सुनील नारायण, तो दोस्तों ये प्लेयर आज के मैच में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप चाहो तो अपनी सभी टीम में इसको कैप्टन बना सकते हो। इसका रीजन ये है कि यहाँ पर लखनऊ की तरफ से ज़्यादातर यहाँ पर लेफ्ट हैंडर है और ये प्लेयर आज अपने कंप्लीट चार ओवर भी करवाएगा और विकेट लेने की प्रोबेबिलिटी भी ज़्यादा है, क्योंकि यह पिच थोड़ा सा स्पिन को शूट करती है प्लस ओपनिंग करता है, तो सबसे अच्छा ऑप्शन है यहाँ पर कैप्टन के लिए। और उसके बाद आंद्रे रसल है, तो इसको भी हम अपनी सभी टीम में ट्राई करेंगे, आंद्रे रसल को सिलेक्ट करूंगा। अब दोस्तों आंद्रे रसल को आपको कैप्टन कौन सी कंडीशन में बनाना है, तो आपको यहाँ पर अगर रिंकू सिंह को अपनी टीम में सिलेक्ट करते हो उस कंडीशन में आप इसको कैप्टन बना सकते हो। और यहाँ से स्टोनिस है, कृणाल पांड्या है और इसके अलावा यहाँ से आर सिंह है और यहाँ पर सुधाकर रॉय है। तो यहाँ से मैं स्टोनिस, कृणाल पांड्या दोनों प्लेयर को अपनी टीम में सिलेक्ट करूंगा। अब बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन की, तो यहाँ पर मिचेल स्टार्क का ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, नवीन उल का तो ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगा। वरुण चक्रवर्ती, अब ये प्लेयर आज के मैच में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिखाएगा। अब आपको इसको कौन सी कंडीशन में सिलेक्ट करना है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। रवि बिश्नोई इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अपनी सभी टीम में ट्राई कीजिए। और यहाँ पर यश ठाकुर अपनी सभी टीम में ट्राई करना। और इसके अलावा यहाँ से और कौन से प्लेयर है यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर वी अरोड़ा, तो इसको भी मैं अपनी सभी टीम में ट्राई करूंगा। तो ये एक हमारा प्रीव्यू है। अब दोस्तों इस प्रीव्यू में आपको क्या चेंज करना है, तो सबसे पहले तो बात करते हैं यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो कैप्टन की पहली चॉइस सुनील नारायण है और उसके बाद यहाँ पर लोकेश राहुल को बना सकते हो, आंद्रे रसल को बना सकते हो। अब चेंज क्या करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आपको लखनऊ की तरफ से कम से कम एक बैट्समैन को ड्रॉप करना ही पड़ेगा। जैसे कि स्टोनिस, अगर आप वरुण चक्रवर्ती को अपनी टीम में ट्राई करते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर स्टोनिस को ड्रॉप करूंगा और वरुण चक्रवर्ती आज के मैच में इसी प्लेयर का विकेट निकाल सकता है, तो ये एक हमारा कॉम्बिनेशन हो गया। या फिर यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती और किसका विकेट निकाल सकता है, पावर प्ले के बाद में हो सकता है लोकेश राहुल का विकेट निकाल दे और यहाँ पर यहाँ पर आप देखो तो स्टोनिस का विकेट निकाल सकता है। तो अगर आप इस प्लेयर को अपनी टीम में सिलेक्ट करते हो तो स्टोनिस को अपनी टीम से ड्रॉप जरूर कीजिए। इसके अलावा दोस्तों आपको और चेंज क्या करना है, जैसे कि आप मान लीजिए यहाँ पर क्विंटन डिकॉक को भी ड्रॉप कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप करूंगा और इसी जगह मैं फिर यहाँ पर स्टोनिस को ट्राई करूंगा। अब दोस्तों अगर आपका ये कॉम्बिनेशन, तो इस कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग आपको वरुण चक्रवर्ती को नहीं लेना है अपनी टीम में, इसकी जगह आप अदर बॉलर को ट्राई कर सकते हो या फिर एक बैट्समैन के साथ भी जा सकते हो। और अब हम अपनी सभी टीम को ओपन करके देखते हैं और उनमें आपको पता चलेगा कि कॉम्बिनेशन को किस तरह से रोटेट करना है। और दोस्तों ये हमारा Telegram chennel है, टॉस के बाद फाइनल टीम हम आपको यहीं पर प्रोवाइड करते हैं small league plus grand league की। जैसे कि आप ये हमारी टीम देख सकते हो, अगर इसमें हमारे पास आयुष बदोनी होता तो यहाँ पर मैं मेगा ग्रैंड लीग भी विन कर जाता। तो ये टीम आपको हमारे Telegram chennel पर मिलेगी, इसका लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर लिंक से ओपन हो तो आप सर्च करके भी हमारे रियल चैनल से जुड़ सकते हो। काफ़ी सारे आपको फेक चैनल भी दिखाई देंगे, लेकिन आपको इस लिंक को ध्यान से मैच करके रियल चैनल से जुड़ना, यही रियल चैनल की एकमात्र पहचान होती है और इसको कोई भी कॉपी नहीं कर सकता। करंट सब्सक्राइबर भी आप देख सकते हो। तो ये दो चीज़ें आपको ज़रूर से नोटिस करनी है। और अब हम जल्दी जल्दी अपनी पांचों टीम को ओपन करके देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये हमारी पहली टीम है, इसमें मैंने सुनील नारायण को कैप्टन बनाया और वाइस कैप्टन यहाँ पर मैंने आंद्रे रसल को बनाया। अब आपको वाइस कैप्टन रोटेट करना है, जैसे कि लोकेश राहुल को वाइस कैप्टन बनाइए। यहाँ से आप चाहो तो अगर कोई भी टीम पहले फील्डिंग करे तो जैसे कि यहाँ पर लखनऊ की फील्डिंग आती है तो आप यहाँ पर यश ठाकुर को भी वाइस कैप्टन बना सकते हो। अब इसमें आपको एक प्लेयर को चेंज करना है, जैसे कि स्टोनिस या फिर यहाँ पर क्विंटन डिकॉक या फिर निकोलस पूरन, इन तीनों में से एक बैट्समैन को ड्रॉप करके फिर आपको एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ जाना है। और अब हम अपनी दूसरी टीम को देखें तो इस टीम में मैंने लोकेश राहुल को कैप्टन बनाया और इसमें मैंने क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप किया है। और यहाँ पर मैंने फिर सुनील नारायण को वाइस कैप्टन बनाया। आप स्वाइप भी कर सकते हो इसको कैप्टन बनाकर और यहाँ पर इसको वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। और अब हम अपनी दूस तीसरी टीम को देखें तो ये हमारी तीसरी टीम है। अब इस टीम में यहाँ पर मैंने स्टोनिस को ड्रॉप किया और यहाँ पर भी मेरे पास सुनील नारायण है। अब दोस्तों इसको कैप्टन बनाने का रीजन क्या है कि यहाँ पर क्विंटन डिकॉक का पावर प्ले के बाद में ये इसका विकेट निकाल सकता है, प्लस यहाँ पर अच्छी खासी बैटिंग भी करेगा। और डी पैडिकल को भी मैंने इस टीम में ट्राई नहीं किया है तो उसका भी ये विकेट निकाल सकता है। और वरुण चक्रवर्ती है जो कि मिडिल में स्टोनिस का विकेट निकाल सकता है, प्लस और भी एक विकेट निकाल सकता है। तो ये हमारी टीम है। और दोस्तों फिक्स प्लेयर की बात करें तो आज के मैच में जैसे कि लोकेश राहुल अपनी सभी टीम में फिक्स रखना है, सुनील नारायण, आंद्रे रसल और यहाँ से यश ठाकुर, रवि बिश्नोई, वी अरोड़ा, तो ये कितने प्लेयर हो गए, सात छह प्लेयर हो गए। इसके अलावा अगर कोई भी टीम पहले फील्डिंग रहे, जैसे कि मान लीजिए लखनऊ की पहले बैटिंग आती है तो कृणाल पांड्या को फिक्स प्लेयर बना सकते हो और यहाँ पर आप चाहो तो निकोलस पूरन को भी फिक्स प्लेयर बनाइए। तो इस तरह से ये सारे फिक्स प्लेयर आपको अपनी टीम में ट्राई करना है। और अब हम अपनी चौथी टीम को देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारी चौथी टीम है। अब इस टीम में मैंने आंद्रे रसल को कैप्टन बनाया, सुनील नारायण को वाइस कैप्टन बनाया। अब इसको कैप्टन क्यों बनाया, क्योंकि यहाँ पर मेरे पास रिंकू सिंह है, अगर इसकी बैटिंग आएगी तो इसकी भी बैटिंग आनी कंफर्म है। अब यहाँ पर भी मैंने वरुण चक्रवर्ती को अपनी टीम में ट्राई किया। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप चाहो तो निकोलस पूरन को ड्रॉप करके यहाँ पर आप स्टोनिस को ट्राई कर सकते हो, लेकिन उस कंडीशन में फिर आपको वरुण चक्रवर्ती को ड्रॉप करना पड़ेगा। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अब इसमें आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी स्वाइप कर सकते हो, इसको भी कैप्टन बनाकर इसको वाइस कैप्टन बनाइए। और अब हम अपनी फाइनल टीम को देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारी फाइनल टीम है। इसमें भी मैंने आंद्रे रसल को यहाँ पर कैप्टन बनाया और इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया था कि निकोलस पूरन को ड्रॉप करके यहाँ पर मैंने स्टोनिस को ट्राई किया। अब इस टीम के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप देख सकते हो वरुण चक्रवर्ती है। तो दोस्तों ये मिडिल में हो सकता है केएल राहुल का भी विकेट निकाल दे, यहाँ पर क्विंटन डिकॉक का भी विकेट निकाल दे, डी पेडिकल भी है। तो इस वजह से वरुण चक्रवर्ती को मैंने यहाँ पर ट्राई किया। हालांकि आज के मैच में कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.